दोस्तों B8 प्रिश्चा का परेडाम जारी कर दिया गया है, ये रिजल्ट आपने अब तक चिक कर लिया होगा, आपको बता दें कि कुल मिला के देखा जाए तो लगबग 2,03,000 सीटे हैं, B8 के लिए 2,03,000 और इसमें कुल मिला के 7,800 ये सीटें गॉर्मेंट की हैं, यानि कि यहाँ पर आपको फीस बहुत कम लगती है, बाकी देखा जाए तो लगबग 2,45,000 सीटें और भी हैं, 2,15,220 कुछ सीटें भी बढ़ने वाली हैं, तो लगबग कुल मिला के 2,03,000 लोगों का एडमिशन B8 में इस साल होगा, आपको बता देंगे कि कुल मिला के 4,23,000 अब लोगों पर एक सीट यहाँ पर उपलब्द हैं, तो 10 जुलाई से इन कालेजों में प्रिवेस के लिए आनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया स्टार्ट होगी, यह काउंसलिंग आप घर से ही कर पाएंगे, काउंसलिंग कैसे करेंगे, इसके बारे में आपको जानकारी यहीं पर उपलब्द रहेगी, कुल मिलाके 4,22,871 परिक्षारतियों का परड़ाम जारी किया गया है, कुलपती मुगे उसकुमार पांडे ने बताया कि अभी कुछ महाविध्यालों से सीटों का जो व्योरा है, वो प्राप्त नहीं हुआ है, ठीक है, और अगर हम बात करें कि ट 370 अंक आये हैं, कानपुर के राहुल कुमार ने 360 अंक प्राप किये हैं, और प्रियागराज के जो इंद्रमणी हैं, उनको 355 अंक मिला है, तो ये प्रथम दुति औरतिती हैं, यानि कि टॉप थ्री, तो फ्रेंड्स इसी के साथ यहाँ पर खबर ये भी है कि सिक्षिकों क दो हजार पंदों पर तैनाती को काउंसलिंग के रसुलाज से स्टार्ट हो रही है, यहाँ पर जो मामला है वो ये है कि TGT, PGT, 2016 और 2021 में जो वेटिंग लिस्ट के अभेरति हैं, उनको मौका दिया जा रहा है, 2016 में और 2021 में जो रिजल्ट जारी हुआ था, तो उसमें का दिया जा रहा है, पूरी लिस्ट आपको मिल जाएगी मादमिक्सिक्षा.upsdc.gv.in पर, तो यह जानकारी आपको वहीं पर, काउंसलिंग में उपस्री तुने वाले भृतियों का जो कटाफ है, और रिक्तपदों का जो विभागी विर्वन है, वो इसी वेबसाइट पर अलग से जारी किया जाएगा, और इस चैनल पर यह जानकारी उपलब्द रहेगी, तो फिलाल TGT के लिए दो, TGT के लिए, TGT 2016 के लिए, जो स्रीवल है, वो इस प्रकार से होगा, 10 जुलाई, 24 जुलाई तक, TGT 2021 का जो स्रीवल है, वो 17 जुलाई से स्टार्ट हो रहा है और यह चलेगा आपका 25 जुलाई तक, और TGT के लिए जो स्रीवल है, वो 26 जुलाई का है, ठीक है, तो मिलाज जुलाई के यहाँ पर 2016, 2021 और TGT 2021 के लिए, जो काउंस्रिंग होगी, वो 10 जुलाई से लेकर 26 जुलाई तक चलने वाली है, यह जो आपका टाइम टेबल है, इसको अगरू देख लिएगा, हालांकि टेम टेबल स्टेडी विध्यानप्रकास.com और टेलिग्राम चैनल पर भी उप्रबद रहेगा, तो वहाँ पर भी आपका भी पीजा कर चेक कर सकते हैं, यह जानकारी आज के कई अख़बारों में प्रकासित हुई है, 10 जुलाई से होगी प्रतिक्षा सुची से सिख्षकों के रिक्त बड़े 2000 पदों पर काउंसलिंग, तो काउंसलिंग की जो समय सारणी है, यह आज के अख़बारों में है, इसको आप रख लेजी तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, अगर आप संबंदित हैं तो, MTS हवलदार भरती के आव आवेदन है, वो गुरु वार्थ, सुक्रु वार्थ से सुरू हो गए हैं, इसमें MTS और हवलदार के संभावित पदों की संक्या लगबग 1198 और 360 है, यानि कुल में लागे 1588 पद है, अभ्यरती 21 जुलाई की रात 11 बजे तक आनलाइन आवेदन कर सकते हैं, फीस 22 करने को 26 से 28 जुलाई की रात 11 बजे तक का मौका मिलेगा, दोस्तों यहाँ पर आपको बताते हैं कि यह जो वाकेंसी होती है, यह मतलब आपको जो यह MTS का होता है न, मल्टी टास्किंग, नन टेक्निकल, तो इसमें जो eligibility होती है, वो high school पास ही रहती है, ज्यादा नहीं कु एक बार exam दे सकते हैं, और exam बहुत खास टफ नहीं होता है, और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप सीतापूर से कस्तूरबा गांधी, बालिका विद्याले में vacancy IV है, जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं, कब तक 19 जुलाई तक आप आवेदन कर सकते हैं, 22,000 रुपे मं आपको मान दे मिलेगा, यहाँ पर हिंदी, अंग्रेजी, गनित, विज्ञान, सावाजी भी से, सारीजी सिक्षा, कंप्यूटर, कला, क्राफ्ट, इसके लावा लेखाकार, रसोईया, सहाइक, रसोईया, चप्रासि, चोगिदार, अगरा के पैद हैं, कोई मिला कि पैदों आपके अकेडमी के आधार पर बनाया जाएगा, और अगर आप कटाफ में आते हैं, तो आपको कॉल के जाएगा, कि आईए, अब आपका इंटर्वी हो जाए, और फिर आपको नियुक्ती मिल जाएगी, 30 जून तक आविदन करने वालों के आधार और पैयन लिंक होंगी, तो इसकी वज़े से उनको लगा कि लिंक नहीं हो पाएगा, और लिंक होगा भी कैसे, अगर फिर जमा नहीं हुई, लेकिन यहाँ पर एक रहात वाली बात है, जिन लोगों ने प्रोसेस स्टार्ट कर दिया है, 30 जून को, तो वो अपनी फिर जमा कर पाएगे, और उनके प मिलते हैं आप से कले वीडियो में, thank you so much.